Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान आपके वेजाइनल डिस्चार्ज में बहुत सारे चेंजेस आते हैं। इसके रंग, टेक्सचर, वॉल्यूम में काफ़ी बदलाव आता है। वेजाइनल डिस्चार्ज में यानी कि योनि से जो स्राव होता है, अक्सर प्रेगनेंसी का शुरुआती लक्षण माना जाता है। इसके रंग में कुछ बदलाव नॉर्मल होते हैं, कुछ किसी तरह के इन्फेक्शन की ओर इशारा करते हैं। देखिए क्या होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान शरीर में बहुत तरह के चेंजेस होते हैं। इन नौ महीने में आने वाले चेंजेस में योनि से सफ़ेद पानी आना भी शामिल है। कई महिलाओं को ये पता नहीं होता है कि प्रेगनेंसी में वेजाइनल डिस्चार्ज होता है और ऐसे होने पर उन्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जब पता नहीं होता तो उन लोगों को प्रॉब्लम होने लगती है। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल में इसी चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि सफ़ेद पानी क्या होता है। देखिए, गर्भाशय ग्रीवा का और वेजाइना में सफ़ेद रंग का एक तरल बनता है जो शरीर से गंदगी को बाहर निकालने का काम करता है। माना जाता है कि सफ़ेद पानी के जरिए महिलाओं के शरीर से मृत कोशिकाएं बाहर निकाल जाती हैं। प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में वेजाइनल डिस्चार्ज बढ़ जाता है। देखिए, वेजाइनल डिस्चार्ज सफ़ेद रंग का, गाढ़ा, चिपचिपा और जिसमें कोई स्मेल ना हो, आना काफ़ी हद तक नॉर्मल है। क्या कारण होते हैं प्रेगनेंसी में वेजाइनल डिस्चार्ज होने के? देखिए, प्रेगनेंसी के हर तिमाही में महिलाओं की योनि में से सफ़ेद पानी आता है। किसी महिला को ये समस्या अधिक होती है तो किसी को कम, या फिर मैं कहूँ किसी को तो काफ़ी कम होती है। योनि से सफ़ेद पानी आने को ल्यूकोरिया कहते हैं। प्रेगनेंसी में एस्ट्रोजन का स्तर बढ़ जाता है, जिससे पेल्विक हिस्से में रक्त प्रवाह में वृद्धि होती है। अधिक ब्लड सर्कुलेशन होने से शरीर की म्यूकस झिल्लियाँ उत्तेजित हो जाती हैं, जिससे प्रेगनेंसी की शुरुआत और इसके दौरान वेजाइनल डिस्चार्ज अधिक होता है। योनि से सफ़ेद पानी आने का मतलब है कि जो आपकी डेड कोशिकाएं हैं वो बाहर निकल रही हैं और बर्थ कैनाल को संक्रमण से सुरक्षा मिल रही है। इससे योनि में बैक्टीरिया संतुलित रहता है। अब आता है बात कि White Discharge आने पर क्या करें। देखिए, अगर प्रेगनेंसी के दौरान सफ़ेद पानी बहुत ज़्यादा आ रहा है तो इसमें बदबू भी आ रही है, तो ये इन्फेक्शन का संकेत हो सकता है। डॉक्टर एंटीबायोटिक या कोई दवा दे सकते हैं आपको। वैसे ज़्यादातर इन केसेस में आपकी योनि में रखने के लिए गोली होती है, वो डॉक्टर आपको देते हैं, जिससे काफ़ी हद तक खुजली और अगर इन्फेक्शन है तो उसमें आराम मिल जाता है। और आपको क्या करना है कि अपने प्राइवेट पार्ट को बिल्कुल भी गीला नहीं रहने देना है।
कॉटन के अंडरवियर ही पहनें। टाइट जीन्स और नायलॉन के कपड़े पहनने से आपको बचना चाहिए। संतुलित आहार लें, ठीक, और अधिक शुगर का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इससे क्या होता है कि अगर आप शुगर का अधिक सेवन करती हैं तो इससे यीस्ट इन्फेक्शन होने का जो खतरा है वो बढ़ जाता है। अपनी डाइट में प्रोबायोटिक फूड और सप्लीमेंट लें। अब बात आती है कि डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए। देखिए, यदि पीला, हरा या गाढ़ा डिस्चार्ज हो रहा है, आपके प्राइवेट पार्ट से आपको बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही है, योनि के अंदर या बाहर खुजली या जलन हो रही है, टॉयलेट करते वक्त जलन हो रही है या सेक्स करते समय यो आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द हो रहा है, तो आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अगर प्रेगनेंसी में खून के धब्बे या ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है या एक दिन से अधिक समय से हो रही है, तो इस तरह अगर आपको दर्द, ऐंठन भी है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और अगर केवल आपको डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से खुजली हो जाती है, तो आपको साफ़ सफाई का बहुत अधिक ध्यान रखना चाहिए। दिन में आपको कई कई बार अपने प्राइवेट पार्ट को साफ़ करना चाहिए। पैंटी को कम से कम दो से तीन बार रखें। जितना हो सके अपने योनि पार्ट को सूखा रखने की कोशिश करें, जिससे खुजली और एलर्जी की समस्या कम से कम हो। क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान हम वैसे भी बहुत अधिक दवाइयाँ नहीं खा सकते हैं, तो जितनी समस्याओं से आप बच सकते हैं कोशिश करें उन समस्याओं से बचने की। पानी की मात्रा को अपनी डाइट में इंक्रीज़ करें, जिससे कि यूरिन इन्फेक्शन होने का खतरा बिल्कुल भी ना रहे। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।